Hey my lovely viewers, welcome back to Tadka with style. और राखी आने वाली है और आप लोगों के मन में भी यही सवाल होगा कि राखी पर ऐसा क्या कुछ स्पेशल अपने भाइयों के लिए बनाया जाए जो हम मार्केट की मिठाई लाने से बच जाएं। जी राखी के समय हम देखते हैं कि जब बल्क में मिठाइयाँ बनाई जाती है तो उसमें शुद्धता की कोई गारंटी नहीं होती। तो इस राखी पे हम आपके लिए नई नई स्पेशल रेसिपीज़ लेकर आ रहे हैं। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। और आज की स्पेशल रेसिपी ऐसी होने वाली है कि आप देखकर चौंक जाएंगे कि क्या घर में रखी ब्रेड से आप इतनी स्वादिष्ट और सुंदर दिखने वाली मिठाई बना सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग है। स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। तो इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले आपको पाँच से सात ब्रेड ले लेनी है और फर्स्ट प्रोसेस जो होगा वो होगा इस ब्रेड में से ये जो ब्राउन पार्ट है इसे हमें हटा देना है। मिठाई सुंदर लगे इसलिए इस ब्राउन पार्ट को हम हटा रहे हैं। साथ ही ये भी मैं यहाँ पर कोट कर दूं कि ब्रेड जो हमने ली है एकदम फ्रेश थी, आपको भी फ्रेश ब्रेड ही लेनी है। तो इस तरह सारे कॉर्नर्स इसके हटाने के बाद आपको इसके ब्रेड क्रम्स बना लेने हैं। जी हाँ, ये जो मिठाई हम लेकर आ रहे हैं वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और कोई भी वायरल रेसिपी हम आपके लिए ना लाएं तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो चलिए आप आगे इसमें देखते हैं आपको क्या करना है। एक ब्लेंडिंग जार लेना है, उसमें आपको डालनी है पाँच से छः चम्मच शक्कर। जी हाँ, इतनी शक्कर बहुत है क्योंकि इसे हम बनाएंगे milk powder से जो कि मीठा ही होता है। फ्लेवर के लिए हम यहाँ डालेंगे चार ilayachi और इसका भी एक बारीक पाउडर बना लेंगे। तो मैं कह रही थी milk powder recipes आप राखी पर बनाएंगे तो बहुत ही यूनिक टेस्ट आएगा क्योंकि मावा तो वैसे भी शुद्ध मिलना नहीं है। तो देखिए इस तरह बारीक पाउडर बनाने के बाद इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बर्तन में और फिर इन जो ब्रेड को हमने कॉर्नर्स हटा के तैयार किया था उसे भी बारीक इसमें पीस लेना है। ये इसमें बता दूं, ये जो हम Rakhi special मिठाई लेकर आए हैं वो इतनी यूनिक बनने वाली है कि आपको टेस्ट करके ये पता ही नहीं चलेगा कि इसमें क्या-क्या चीज़ें डाली गई है। और यस, ब्रेड का टेस्ट तो बिल्कुल भी नहीं आएगा। ट्राई किया है तब ये रेसिपी आपके लिए लेकर आए हैं। ब्रेड क्रम्स तैयार है, इसे भी हम पाउडर sugar में मिक्स कर देंगे, दोनों को अच्छे से मिलाएंगे। और अब इसमें जाएगा तीसरा इंग्रेडिएंट जो है milk powder. जी हाँ, जैसे कि मैंने अभी कहा कि आपको पता ही है त्योहारों पे कितने कितने नकली मावे पकड़े जाते हैं, तो इसलिए यहाँ मैं अमूल का milk powder लेके आई हूँ। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। और 250 ग्राम milk powder हमें इसमें मिक्स करना है। देखिए इतनी सी चीज़ों से आपकी इतनी स्वादिष्ट और महंगी मिठाई बनने वाली है जो आप बाजार में पाँच सौ रुपये की खरीदेंगे, यहाँ आपको पचास से साठ रुपये में वो मिलने वाली है। टेस्ट जो मार्केट में मिलता ही नहीं है क्योंकि ऐसी मिठाई आपको मिलेगी सिर्फ Tadka with Style पर। milk powder को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब इसका लगाना है एक सॉफ्ट डो। जी हाँ, एक से दो चम्मच दूध में ही ये हमारा जो डो है लगकर तैयार हो जाएगा। तो सारा दूध एक साथ डालने की गलती मत कीजिएगा, थोड़े-थोड़े दूध से इस तरह सॉफ्टली आपको ये डो लगाना है।
और अब देखते जाइए कि इस डो से आपको क्या करना है। तो मैं कह रही थी राखी पर अपने हाथों से भाइयों के लिए अगर मिठाई बनाई जाए तो उसकी तो कहने ही क्या। तो इसलिए हम कितने सारी मिठाइयों की रेसिपीज लेकर आ रहे हैं, आपको जो पसंद हो अभी काफ़ी टाइम है, आप ट्राई कर सकते हैं और सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको अपने भाई के लिए कौन सी मिठाई बनानी है। तो देखिए डो लगकर तैयार है। इसे चिकना करने के लिए मैंने डाला है एक चम्मच घी। तो जी हाँ, सिर्फ और सिर्फ एक चम्मच से घी से बनने वाली ये टेस्टी मिठाई आप सबके लिए इन Rakhi special. तो देखिए दो इक्वल पार्ट्स में इस डो को हमें बांट लेना है। अब देखिए हम थोड़ी थोड़ी क्वांटिटीज़ में मिठाई बना रहे हैं क्योंकि अभी तो राखी है नहीं, इतनी मिठाई खाएगा कौन, आपको खिला नहीं सकते। तो इसलिए थोड़ी थोड़ी मिठाई बनाकर हम भी टेस्ट कर रहे हैं कि हमें कौन सी मिठाई राखी पे बनानी है। और यहाँ एक पार्ट में हमने यहाँ पर डाला है food color. जी हाँ, आप रेड कलर ले सकते हैं, येलो कलर ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। इस food color को भी हम इस तरह हमारे जो डो में है वो मिक्स कर देंगे। तो दो तरह के डो हमारे पास तैयार है, एक वाइट और एक ग्रीन। आप इसे येलो ग्रीन भी बना सकते हैं, रेड ग्रीन भी बना सकते हैं, आपके ऊपर है। अब एक छोटी सी प्लेट लिया है क्योंकि क्वांटिटी इतनी ही बना रहे हैं। इस छोटी सी प्लेट को घी से ग्रीस कर लिया है ताकि ये जो हमारी मिठाई है वो अच्छे से निकल जाए। और फिर जो वाइट पार्ट है उसे मैं अच्छे से यहाँ पर फैला रही हूँ। तो हाथ की मदद से आप इसे प्लेट के कोने-कोने तक फैला देंगे और फिर एक स्पैटुला की मदद से उसे अच्छे से टैप करके इवनली एक स्मूथनेस इसमें आ जाएगी और ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो देखिए इस तरह आपको फैला देना है और अब इसके ऊपर हम वो ग्रीन पार्ट लगा देंगे जो हमने कलर डालकर तैयार किया था। तो बहुत ही यूनिक मिठाई यहाँ बनने वाली है जो दिखने में तो सुंदर लगेगी, साथ ही टेस्ट में भी बहुत ही टेस्टी होगी गाइस। मैंने टेस्ट करी है, उसके बाद ही आप तक ये रेसिपी हम लेकर आए हैं। तो ग्रीन पार्ट को भी इसी तरह फैला देंगे और फिर स्पैटुला की मदद से उसी तरह टैप कर करके इसे एकदम स्मूथ कर देंगे। अब ये जो मिठाई है वो कितनी फटाफट बन गई, कितनी कम चीज़ों से बन गई और क्वांटिटी भी अच्छी खासी बनी है। एक डिब्बा भरकर आप इसे तैयार कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह कॉर्नर्स को भी हम स्मूथ कर लेंगे और इसे सेट होने के लिए अब हम रख देंगे फ्रिज में, क्योंकि अभी ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। फ्रिज में 15 से 20 मिनट में या हद से हद आधे घंटे में ये सेट हो जाएगी और फिर हम इसे काट के बताएंगे कि कितनी सुंदर और स्वादिष्ट। अब स्वादिष्ट तो आपको खाकर पता चलेगा जब आप खुद बनाएंगे, बट यस कितनी सुंदर और हमारे लिए स्वादिष्ट ये मिठाई आपको ज़रूर पसंद आएगी। सेट हो चुकी है। अब इसे सुंदर बनाने के लिए मैं यहाँ पर काजू लगा रही हूँ, तो एक एक काजू कुछ कुछ दूर पर हम लगा देंगे और इस तरह कटर की मदद से जो मेरे पास हार्ट शेप का है मैं यहाँ पर इसे कट कर रही हूँ। तो बहुत ही इजीली आप कोई भी शेप इसे दे सकते हैं, काजू की जगह बादाम लगा सकते हैं, it's all up to you. But यहाँ इस तरह ये मिठाई बनकर तैयार हो गई है, दिख रही है ना कितनी सुंदर। तो एक बार ट्राई करनी तो बनती है। इसी तरह आप सारे हार्ट शेप ये मिठाई बना लेंगे और इसे एक सुंदर से डिब्बे में पैक कर देंगे तो पता भी नहीं चलेगा कि ये मिठाई बनाई गई है घर में। तो देखिए इसी तरह सारे हार्ट शेप्स हम बना लेंगे। आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी की तरह से काट सकते हैं, आप इसे गोल काट सकते हैं, काजू कतली का शेप दे सकते हैं, कोई भी शेप दे सकते हैं, पर ये हार्ट शेप दिखने में लगेगी बहुत ही ज़्यादा सुंदर। तो चलिए फटाफट सारे पीसेस काट लेते हैं, प्लेटिंग करके आपको बताते हैं इसका फाइनल रिजल्ट। तो देखिए ये हो गई इसकी प्लेटिंग, लग रही है ना कितनी सुंदर। और आप भी ये बनाने की ज़रूर से ट्राई करिएगा एक बार। जैसे कि मैंने कहा राखी आने में टाइम है, आप तरह तरह की मिठाइयाँ ट्राई कर सकते हैं। तो ये हमारी मिठाई बनकर तैयार हो गई है ब्रेड से, milk powder से और पाउडर्ड sugar से। सबसे बड़ी बात, फटाफट तैयार होती है और गैस भी आपको इसके लिए जलाने की ज़रूरत नहीं है और टेस्ट में बेस्ट, जैसे कि मैंने कहा। तो इस तरह के डिब्बे में मैंने इसे पैक कर दी है और आप भी इसी तरह राखी पर अपने भाइयों के लिए ये स्वादिष्ट मिठाई बनाइएगा। और भी नई नई Rakhi special recipes आने वाली है Tadka with Style पर, तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। और देखिए तरह तरह की मिठाइयाँ, काजू रोल, बादाम रोल हम सब बनाने वाले हैं। और होप आज की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी और मिलेंगे फिर यहीं और कहाँ Tadka with Style पे। टिल then खुश रहिए, अपना ध्यान रखिए एंड याद रखिएगा, life is beautiful. Bye bye.